कि ब्रेक के बाद आप लोगों का स्वागत है जैसे कि हम लोग ब्रेक से पहले बात कर रहे थे जो केंदर सरकार द्वारा UPS लागू किये गया है उसके बारे में क्या क्या उसमें प्रावधान है क्या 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 है वैसे ही 36 गड़ में एक अभी मुद्दा सिक्षकों के बीच जम कर चल रहा है वह प्रदेश सरकार द्वारा युक्ति युक्तिकरण कि जाने को लेकर है उसी संबन में हम चर्चा के लिए आज हमारे साथ मैमान जुड़े कि जो प्रदेश सांख सरवसिक्षक्र संग के उन्हीं से जाने की कोशिष करेंगे कि क्या है युक्ति-करण क्लश कि आम आजमी के समझ में नहीं आता कि रीचा है युक्तिक्तकरण प्रदीब जी आपका स्वागत है तो क्या है प्रदेश में जो युक्टीव प्रकरण विरोध कर रहे हैं किस कारण से कर रहे हैं देखें नमीन जी धन्यवाद आपका कि आपने बहुत की महत्तों मुद्दे को अपने डिवेट में स्वाइल किया है जड़ा हुआ है और यह मुद्दा अभी बहुत की प्रासद्रीख है क्यूकि प्रदेश सरकार ने एक निर्णा लिया कि प्रदेश में शिक्षकों की कमी को पूरा करने के लिए युक्तिव करण किया जाएगा और युक्तिव करण किया है कि जहां पर सेटप से अधिक शिक्षक है वहां के सिक्षकों को हटा कर तहीं जहां थाली है वहां फेड़ा जाएगा ऐसा उन्होंने कहा लियम बढ़ाया लेकिन जब युक्तिव करण करने का निर्देश जारी किया गया तो उसमें जो है तो वहां पर एक शिक्षक प्रधान पाठक के रूपे रहेंगे और एक रुपे रहेंगे और एक रुपे रहेंगे कि इसी तरह के मेडी लिश्कुल में को बदला गया है यह बड़ी बज़ा है जिसका विरोध हो रहा है लेकिन सबसे महुत पूल बात यह है कि यदि सरकार यह चाहती है तो विद्धियालों में शिक्षक उनकी कमी को पूरा किया जाए जहां पर शिक्षक नहीं है या एकल ली विद्ध्वाइब हैं भी विश्टकार करना चाहते हैं तो बिना परिशान किये मांसिक उसे प्रताडिक कि उसके दूसरे उपाय भी विकल्प उपलब्द है किस ताइब के विकल्प और किस ताइब के हैं सरकार के पास जी नमीन जी मैं बताना चाहूंगा हमने सरकार को विधायकुट के माध्यम से यह अग्यापल सहुपा है मान्यमुक्तिमंत्री जी के नाम पे कि विद्यालियों में शिक्षपु कुप्रा करने के दूसरे भी विकल है कि सबसे पहले अगर बात करें कि जितने भी विद्याले हैं वहां पर शिक्षपु कमी है उन विद्यालों की सुची जारी कर दिये जाए और जो शिक्षप प्रमोशन के पात रहे हैं बदुन्नती के पात रहे हैं आज लगए 25-27 वर्सों के शिक्षप ऐसे हैं जो एक ही ट्रांसफर्स अपने घर के आसपास जाना चाहते हैं जैसे मालों को राइबार में सिक्षप रहता है और उसको बिलासपूर आना है तो वह यह नहीं देखा जाए कि विलासपूर को किसी भी स्कूल में लेने लिए तयाब हो जाएगा कि विलासपूर आना चाहता है लेकिन ट्रांसफर्स के पर लगे बैन को काफी समय से खुला नहीं गया है शिक्षप आना चाहते हैं आनी पा रहे हैं दूसरा ओपन ट्रांसफर पभी गल पर ट्राइबल से एजुकेशन और एजुकेशन से ट्राइबल में जो ट्रांसफर होना चाहिए इस पर पूरी तरीका से बहुंसारी सिक्षफ हमारे और रहते हैं लेकिन वह नई जा पाए हैं और कुछ हमारे भी लुकाने लेको हमारे सिख्षप आइसे हं सफिकाए कयो आतरु पर रहते हैं सर्फ आर्यों के पर चेश्फरों नहीं हो रहते हैं nos saat ह quizاتु अफ्याल स्नॉचत बढ़ी एुवर्यान कि अधियों को पुरी कर सकते हैं जहां पर सिक्षप एकल शिक्षिक है और दूसरी ओर ओपन ट्रांसपर के माध्यम से ऐसे विद्यानियों को भरा जा सकता है तो इस तरह से जो समस्या है लेकिन अधिकान से यह होता है कि सिक्षपों को परिशान किस तरह से किया जाए ऐसे नियमों को तक्तालिक लागू किया जाता है अब प्रमोशन में प्रमोशन चलते रहा वह सार दो साल तीन साल तक कि प्रक्रिया चलते रहती है लेकिन जैसे युक्यूब करन करना है तो उस वुखस्वांस क्रें नहीं कुष्प कंभी गया स्वस्वारा को निमने जो स्वाथ एने वाला समय ए बहुर बड़ाश्मत हुआ है परना आपकला क्ल savez सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना सरकार को पड़ेगा या सिख्षक भरती करें तो इसे बचा जा सकता है इस पर क्या करना चाहेंगे सबस्क्राइब करेंगे लेकिन अभी स्वय मात देख रहे हैं कि हजारों इसको जो है वह यूप्यूत करन के तहर बंद कर दिये जाएंगे तो इसे में नहीं भरती कहां से होगी यह हमारे युवा पिढ़ी के रोजगार पर भी डंका मारा जा रह इस तरह से भरतिया जो होनी चाहिए वह उसको छोड़ता है जो है इस तरह से युवत्यूत करने क्या दोरा प्तारित करने की आज अने वाले समय भड़ जाएंगे तो भ्रतिया नहीं हो की बंद जाएंगे तो कहां पर शिख्षक की भरती करेंगे आप यह बड़ी समस्या ह दÍस दूसरी बात जो आप ने कहा कि यह सरकार जो उसमें प्रहाब शिक्षक परिक्षा होना है, आने वाले समय में जिमाही परिक्षा होना है, अब सिक्षक जो है युट्की उप्षरण के जाल में फसकर, पूरी तरह से मानसी गुरुप से प्रतारित हो रहे हैं, मानसी गुरुप से परिशान हो रहे हैं, रात दिन के दिमाग में चल भाए कि हम कहा जाएंगे क्या होगा पढ़ाई प्रभावित हो रही हैं, बच्यों के साथ में पालग भी से परसान हो रहे हैं, और युवर्ग नई नवकरी के आस लगाए बैठे हुए थे, जब पद ही समात्त क्या जा रहा हैं, उनके लिए नई नवकरी कहां से प्राप होगी, नई भरती कहां से होगी, ये 20,000 पदों की जो घोसला हो चुकी है, शिख्चकों की भरती की, उसका कुछ नहीं हो पाया है, आपने बताया, युक्तिक्त करण के चक्कर में जो नए नवजवान है, जो मतलब शिख्चक का भरती का इंतजार कर रहे हैं, उनको भी इंतजार अभी और करना पड़ेगा, त देखे, वो सिक्षा संगठन होते हैं, कोई भी गर्मचाई संगठन भी होता है, वो इक जबाव समय होता है, हमारा काम है सही गलत पर सर्कार को ध्रान आतिश्ट करना, और अभी जो युक्त करन हो रहा है, उसकी गलत परंपराओं को लोकर उसके गलत नीचियों को लेकर हम अधान करने के लिए माननी मुक्त मत्री जी के नाम से हमारे प्रदेश के समस्तमानी विदायकों को ग्यापन सौपने का एक मोहिम चलाया हुआ है, आने वाले चरणों में, यदि रोगा नहीं गया, तो फिर हम समस्त्राइस के समस्त करमचारी और सिक्षगबंदु जो है, म हमारे स्कूल बंध हो जाए, हमारे बच्चे पढ़ाई से प्रभावीत हो, बंशीत हो जाए, यह हम नहीं चाहते हैं, इसलिए हम लिए यापन देकर जो है, यह बात उन तक हो जाने का काम किया है, लेकिन फिर भी सरकार यदी नहीं मानी, अपकी हर्दर्मिता पर उत्री र बात करें, तो युक्ती युक्त करन को लेकर सिक्षों को में रोस व्यापत है, दोनों मुद्दों पर आगे आने वाले समय पे क्या हमेट होगा, इसके लिए हम आप उसे फिर से जुड़ेंगे, प्रदीव जी आपने पहुंद बढ़िया जानकारी दी आपका धन्यवाद तो दोस्तों ये थानी 36, 33 की आवाज अभी हमें दीजे विदा, नमस्कार जय जोहार